हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को LIC के प्लान सरल पेंशन के बारे में बताने वाला हूं, जिसका प्लान नंबर है 862। तो जैसे कि नाम से ही पता चलता है, ये एक पेंशन प्लान है। तो अगर आप भी अपनी पूरी लाइफ पेंशन चाहते हैं तो आप इस इंश्योरेंस प्लान को ले सकते हैं। इस प्लान की खास बात यह है कि जब आप इस प्लान को बाय कर लेते हैं तो उसके तुरंत बाद ही आपको पेंशन मिलना शुरू हो जाती है, यानी कि ये एक इमीडिएट Annuity प्लान है। इस प्लान को लेने के लिए यहाँ पर आपको एक साथ पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप तीन महीने, छः महीने या हर साल अपने पॉलिसी का प्रीमियम पे करें। यहाँ पर एक सिंगल प्रीमियम आपको पे करना होगा। उसके बाद जैसे ही आप प्रीमियम पे करके पॉलिसी को बाय कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर पेंशन मिलना शुरू हो जाती है। इस प्लान की एक खास बात यह भी है कि इसमें आपको Guaranteed Pension मिलती है, यानी कि इसमें ऐसा नहीं है कि कुछ साल बाद जो आपकी पेंशन का अमाउंट है वो कम कर दिया जाए। ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि जो बैंक के इंटरेस्ट रेट है वो कम होते जाते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। जो पॉलिसी लेते समय आपको पेंशन का अमाउंट बताया जाएगा वही पेंशन का अमाउंट आपको पूरी ज़िंदगी मिलता रहेगा। उसके बाद यहाँ पर LIC ने इस प्लान में आपको दो ऑप्शन दिए हैं, एक है Single Life का और एक है Joint Life का। अगर आप अपने लिए पेंशन लेना चाहते हैं तो आप Single Life ऑप्शन चूज कर सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि आपके ना रहने के बाद आपकी वाइफ को भी पेंशन मिलती रहे तो आप Joint Life का ऑप्शन ले सकते हैं। इसके बारे में हम आगे डिटेल में एग्जाम्पल लेके भी समझेंगे। तो आइए अब जान लेते हैं कि कौन-कौन व्यक्ति इस इंश्योरेंस पॉलिसी को बाय कर सकते हैं। तो इस प्लान को लेने के लिए जो मिनिमम एज दी गई है वो है 40 साल की। अगर आपकी उम्र 40 साल या 40 से ज़्यादा की है तो आप इस इंश्योरेंस प्लान को ले सकते हैं। यहाँ पर 40 साल की एज इसीलिए रखी गई है क्योंकि जिनकी उम्र ज़्यादा है उन व्यक्तियों को पेंशन की ज़रूरत होती है। उसके बाद यहाँ पर मैक्सिमम एज की बात करते हैं तो वो यहाँ पर दी गई है 80 साल की, यानी कि 40 साल से लेके 80 साल तक के उम्र के व्यक्ति इस इंश्योरेंस पॉलिसी को ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात आती है मिनिमम परचेज प्राइस की, यानी कि इस पॉलिसी को लेने के लिए आपको कितने प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। तो यहाँ पर LIC ने डायरेक्ट मिनिमम परचेज प्राइस ना बताकर ये बताया है कि आपकी कम से कम पेंशन कितनी होनी चाहिए। तो अगर आप मंथली पेंशन लेना चाहते हैं तो कम से कम आपको एक हज़ार रुपये की पेंशन इसमें लेनी होगी। उसी के हिसाब से ही आपका जो परचेज प्राइस है वो यहाँ पर कैलकुलेट किया जाता है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप तीन महीने में पेंशन चाहते हैं तो आपको हर तीन महीने में तीन हज़ार का अमाउंट लेना होगा। इसी तरीके से अगर आप हाफ ईयरली पेंशन चाहते हैं तो कम से कम छः हज़ार रुपये का पेंशन अमाउंट लेना होगा। और अगर आप ईयरली पेंशन लेना चाहते हैं तो कम से कम बारह हज़ार रुपये का पेंशन अमाउंट आपको लेना होगा। ये जो मैंने आपको अमाउंट बताया है, ये आपको पे नहीं करना है, ये वो अमाउंट है जो आपको मिलना है। इसके बेसिस पे ही आपका जो है प्रीमियम कैलकुलेट किया जाएगा, जो कि आपको वन टाइम पे करना होगा। उसके बाद यहाँ पर बात आती है मैक्सिमम परचेज प्राइस की। तो यहाँ पर LIC ने इस पर कोई भी लिमिट नहीं लगाई है, जितना अमाउंट भी आप Annuity का इसमें लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात आती है मोड ऑफ पेमेंट की। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, इसमें जो आपको पॉलिसी का प्रीमियम है वो एक साथ जमा करना होता है। यहाँ पर इंस्टॉलमेंट में आपसे पैसे नहीं लिए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर बात आती है Annuity मोड्स की, यानी कि जो आपकी पेंशन का अमाउंट है वो आप कितने टाइम इंटरवल बाद चाहते हैं। तो आप चाहे तो एक साल में भी पेंशन ले सकते हैं, हर छः महीने में पेंशन ले सकते हैं, हर तीन महीने में ले सकते हैं, या हर महीने भी पेंशन का अमाउंट ले सकते हैं। ये मोड आपको पॉलिसी लेते समय सेलेक्ट करना होगा और उसी के हिसाब से ही आपको पेमेंट मिलती रहेगी। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है, यहाँ पर LIC की तरफ से दो Annuity के ऑप्शन मिलते हैं, एक है Single Life और दूसरा है Joint Life. तो अगर आपको सिर्फ अपने लिए इंश्योरेंस पॉलिसी बाय करनी है या पेंशन प्लान बाय करना है तो आपको Single Life ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी डेथ होने के बाद आपके स्पाउस को भी पेंशन मिलती रहे तो आपको Joint Life ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर अगर आप Joint Life पॉलिसी लेते हैं तो किसी भी एक व्यक्ति की डेथ होने के बाद दूसरे व्यक्ति को पेंशन मिलना शुरू हो जाती है। और यहाँ पर जब दूसरे व्यक्ति की भी डेथ हो जाती है तो जो परचेज प्राइस है वो आपके नॉमिनी को दे दिया जाता है, यानी कि जो इंश्योरेंस कवर का अमाउंट है वो आपके नॉमिनी को मिल जाता है। आइए अब एक एग्जाम्पल लेके इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि ऑप्शन वन में आपको कैसे बेनिफिट मिलेगी और ऑप्शन टू में आपको कैसे बेनिफिट मिलेगी। तो एग्जाम्पल समझने के लिए मान लेते हैं कोई व्यक्ति है जिसकी साठ साल की उम्र है, वो इस पेंशन प्लान को लेना चाहते हैं और यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि दस लाख रुपए वो इस पेंशन प्लान में डालना चाहते हैं। और यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि वो व्यक्ति इस पेंशन प्लान में दस लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, यानी कि जो परचेज प्राइस होगा वो दस लाख रुपए होगा। इसी के साथ साथ आपको जो जीएसटी का अमाउंट है वो भी यहाँ पर पे करना होगा। और यहाँ पर हम Annuity मोड मान के चलते हैं ईयरली, यानी कि ये व्यक्ति हर साल अपने पेंशन का अमाउंट चाहते हैं। तो अभी के लिए इसमें हम मान लेते हैं कि ऑप्शन वन ये व्यक्ति सेलेक्ट कर लेते हैं, जिसमें Single Life पेंशन का ऑप्शन अवेलेबल है। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया इस व्यक्ति की साठ साल की उम्र हो चुकी है, तो जब भी ये व्यक्ति इस इंश्योरेंस प्लान को बाय करेंगे तो जो परचेज प्राइस है और जीएसटी है वो अमाउंट यहाँ पर इनको पे करना होगा। उसके बाद इनको हर साल पेंशन का अमाउंट मिलता रहेगा। अगर हम इसकी Annuity रेट की बात करें तो वो है 5.165%, जिसमें आपको इक्यावन हज़ार छः सौ पचास रुपये हर साल पेंशन का मिलता रहेगा। और ये अमाउंट तब तक मिलता रहेगा जब तक आप जीवित रहते हैं। मान लेते हैं आप 90 साल तक जीवित रहते हैं तो आपकी 90 साल तक ये पेंशन मिलती रहेगी। अगर आप पिचानवे साल जीवित रहते हैं तो पिचानवे साल तक भी आपको पेंशन मिलती रहेगी। जब तक आप जीवित रहेंगे जब तक ये पेंशन का अमाउंट आपको मिलता रहेगा और ये अमाउंट गारंटीड है, ना ही ये अमाउंट कम होगा और ना ही ये अमाउंट ज़्यादा होगा। उसके बाद यहाँ पर जब भी इस व्यक्ति की डेथ होगी तो उस समय यहाँ पर ये जो पेंशन का अमाउंट है वो बंद हो जाएगा और यहाँ पर जो भी इस व्यक्ति का नॉमिनी होगा उसको परचेज प्राइस दे दिया जाएगा। यानी कि जो हमारी पॉलिसी में 10 लाख रुपए का अमाउंट था वो इस व्यक्ति के नॉमिनी को दे दिया जाएगा और ये जो पॉलिसी है वो ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पर जब तक व्यक्ति जीवित रहता है तब तक पेंशन का अमाउंट मिलता रहता है और जब व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो उस समय जो परचेज प्राइस का अमाउंट है वो उस व्यक्ति के नॉमिनी को दे दिया जाता है। तो आइए अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेके Joint Life Annuity option को भी समझते हैं कि उसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं। तो यहाँ पर Joint Life को समझने के लिए मान लेते हैं एक मेल व्यक्ति है जिसकी उम्र 60 साल की है और एक फीमेल है जिनकी उम्र 55 साल की है। यानी कि जो ये हस्बैंड वाइफ है ये एक Joint Life Pension Plan लेना चाहते हैं और यहाँ पर भी हम मान के चलते हैं जो परचेज प्राइस है वो 10 लाख रुपए का है और यहाँ पर जो Annuity ऑप्शन होगा वो ईयरली ये लेना चाहते हैं, यानी कि हर साल जो पेंशन का अमाउंट है ये लेना चाहते हैं। तो जैसे ही ये व्यक्ति पॉलिसी बाय करते हैं तो उस समय 10 लाख रुपए प्लस जीएसटी का अमाउंट यहाँ पर प्रीमियम के रूप में इनको देना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो हर साल पेंशन का अमाउंट है वो मिलता रहेगा। यहाँ पर जो ईयरली पेंशन का रेट होगा वो होगा 5.115%, यानी कि हर साल इक्यावन हज़ार एक सौ पचास रुपये इन व्यक्ति को मिल जाएगी। यहाँ पर मैं आपको एक बार बताना चाहूँगा कि यहाँ पर दोनों लोगों को पेंशन नहीं मिलती है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति को पेंशन मिलती है। तो यहाँ पर टोटल जो अमाउंट पेंशन का होगा वो इक्यावन हज़ार एक सौ पचास रुपये ही होगा। काफ़ी लोग यहाँ पे समझते हैं कि इक्यावन हज़ार एक सौ पचास रुपये दोनों को ही मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर जो ये अमाउंट है इक्यावन हज़ार एक सौ पचास रुपये का, ये पहले व्यक्ति को मिलता रहेगा जब तक वो जीवित है। जब पहले व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो उसके बाद ये अमाउंट दूसरे व्यक्ति को मिलना शुरू हो जाता है। जैसे कि हमने देखा जो मेल की उम्र थी वो साठ साल की थी, तो मान के चलते हैं जब इनकी अस्सी साल की उम्र होती है तो उस समय इनकी डेथ हो जाती है। तो 80 साल तक की एज तक का जो अमाउंट है वो इन मेल व्यक्ति को मिल जाएगा। उसके बाद जो ये अमाउंट है वो फीमेल को मिलता रहेगा, यानी कि जो सेकंड पर्सन है उसको मिलता रहेगा। जब तक ये सेकंड पर्सन जीवित रहेगा तब तक ये पेंशन का अमाउंट उनको मिलता रहेगा। और जब यहाँ पे सेकंड पर्सन की भी डेथ हो जाती है तो उस समय जो भी पॉलिसी का परचेज प्राइस था वो आपके नॉमिनी को दे दिया जाता है, यानी कि आपके नॉमिनी को 10 लाख रुपए का अमाउंट मिल जाता है। यानी कि पेंशन तो मिलती ही रहेगी, साथ में जब डेथ होगी उसके बाद पॉलिसी का अमाउंट आपके नॉमिनी को मिल जाता है। यहाँ पर मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आप Joint Life ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो पहले एक व्यक्ति को पॉलिसी का यहाँ पर पेंशन अमाउंट मिलता है। जब पहले व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो उसके बाद ही जो दूसरा व्यक्ति है उसको पेंशन का अमाउंट मिलता है।
और जब दूसरे व्यक्ति की भी डेथ हो जाती है तो जो पॉलिसी का परचेज प्राइस था वो नॉमिनी को दे दिया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये एग्जाम्पल काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको डाउट है इसके बारे में तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं इसके अदर बेनिफिट की, यानी कि इसमें आपको और कौन-कौन सी सुविधा मिल जाती है। तो यहाँ पर इस पॉलिसी पर आप लोन भी ले सकते हैं। पॉलिसी शुरू होने के छः महीने बाद इसमें आपको लोन की सुविधा मिल जाती है। जो इसकी कंडीशन है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर करना चाहते हैं तो अपनी पॉलिसी को सरेंडर भी कर सकते हैं। जब भी आप पॉलिसी अपनी सरेंडर कर देते हैं तो उसके बाद आपको जो भी पेंशन का अमाउंट है वो नहीं मिलता है और आपकी जो पॉलिसी है वो बंद हो जाती है। तो पॉलिसी अगर आप सरेंडर करना चाहते हैं तो पॉलिसी शुरू होने के छः महीने बाद आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। लेकिन इसकी यहाँ पर एक कंडीशन दी गई है, अगर यहाँ पर आपके फैमिली मेम्बर को कोई क्रिटिकल इलनेस हो जाती है तो उसी कंडीशन में ही आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात आती है टैक्स बेनिफिट की। तो यहाँ पर अगर हम बात करें प्रीमियम की तो इनकम टैक्स के 80C section के हिसाब से आप अपने पॉलिसी के प्रीमियम की डिडक्शन इनकम टैक्स में ले सकते हैं। जो भी इनकम टैक्स रूल्स हैं उसके हिसाब से आपको प्रीमियम की डिडक्शन मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर बात आती है Annuity की। तो ये जो आपको पेंशन का अमाउंट मिलता है ये टैक्सेबल होता है। तो जो भी आपका इनकम टैक्स स्लैब रेट होगा उसके हिसाब से ही जो आपकी पेंशन का अमाउंट है वो टैक्सेबल होता है। उसके बाद अगर हम बात करें डेथ क्लेम की तो डेथ क्लेम यहाँ पर टैक्स फ्री होता है। पॉलिसी होल्डर की डेथ होने के बाद जो भी परचेज प्राइस नॉमिनी को मिलता है उस पर नॉमिनी को कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। उसके बाद यहाँ पर अगर जो लोग जानना चाहते हैं कि आप इस पॉलिसी को कैसे बाय कर सकते हैं तो उनको मैं बताना चाहूँगा कि आप इस प्लान को ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं और ऑफलाइन भी बाय कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं तो LIC की वेबसाइट L I C India dot in से बाय कर सकते हैं और अगर आप ऑफलाइन बाय करना चाहते हैं तो किसी भी LIC एजेंट से इस इंश्योरेंस पॉलिसी को बाय कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस इंश्योरेंस प्लान की सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं आपके लिए नई नई वीडियोस लाता रहूं। और अगर आप ऐसी ही वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आप सभी को फ्री में मिलती रहें। धन्यवाद।